नमस्कार मेरे प्यारे बच्चों, कैसे हो आप सब? सबसे पहले नव वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं आप सभी को। इस प्यारे नौ वर्ष की बहुत बहुत दिल से शुभकामनाएं। और बस मैं यही उम्मीद करता हूं कि इस नव वर्ष में आप सबकी सिलेक्शन 100% गारंटीड हो एंड, uh, आप सब भी, uh, काफ़ी अच्छे तरीके से इस साल प्रयत्न करें, परिश्रम करें, हर दिन एकजुटता के साथ लगे रहें। जितने भी टीचर्स आपके लिए प्लेटफॉर्म पे आ रहे हैं उनकी सारी बातों को सुनें और मैं ये विश्वास दिलाता हूं कि आगे आने वाला वो दिन दूर नहीं होगा जिस दिन आप सफलता की सीढ़ियों को चूमेंगे। इन, अ, प्यारी बातों के साथ मैं अब इस सेशन की शुरुआत करने जा रहा हूं। उम्मीद है कि आप सबकी नववर्ष का पहला दिन बहुत बेहतरीन गुजरा हो। और, अ, जैसे कि आप देख रहे हैं कि आने वाले दिनों में कोविड की ओमिक्रॉन वेरिएंट की थोड़ी सी, अ, है बात मार्केट में, और सरकार और जो हमारे स्टेट, अ, गवर्नमेंट है वो भी अपनी अपनी निजी प्रोटोकॉल्स, अ, इस्तेमाल कर रही हैं। सारी, अ, कंपनीज मोड्स ऑफ ट्रांसपोर्ट को 50% पे ला दिया गया है। और बस मैं इतना ही उम्मीद करूंगा कि, अ, आगे आने वाले 4 महीने हम सब परीक्षार्थियों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो इस दौरान अपने सेहत के साथ किसी भी तरीके की कोई गुंजाइश करने की ज़रूरत नहीं है। घर पे रहें, सुरक्षित रहें, पढ़ते रहें और, अ, नित्य प्रतिदिन जब हम, अ, Kunu Dubey handsome looking sir, thank you, thank you, नमस्कार। Happy new year everyone, good evening, good evening, good evening. Pravesh Tiwari ji, Priya Yadav thanks, Amar Yadav happy new year, Murari Lal ji, Netram ji, Jyoti ji नमस्कार, नमस्कार। तीर्थ कुमार शिवा सर आप हैंडसम लग रहे हो, अच्छा इसके पहले नहीं लगता था। <laughs> चलिए thank you so much everyone. चलिए <clears throat> सर मेरे पहले क्लासेस हैं सर, बाकी मैं वीडियो देख लिया हूँ। ओके ओके ओके, चलिए सर संडे क्लास नहीं चलती क्या? नहीं, संडे क्लासेस नहीं चलती, मंडे टू सैटरडे क्लासेस चलती है। डॉक्टर जयकॉल यस। चलिए तो जल्दी से एक बार सेशन को लाइक और शेयर कर देंगे और स्टार्ट करते हैं आज के इस सेशन को, बेहतरीन सेशन को जिसका आप सभी को इंतजार रहता है। और देखते हैं कि आज के इस सेशन में साइंस की तरफ से विज्ञान की शाखा में हमारे लिए क्या-क्या सवाल हैं आज के हमारे, अ, खांचे में। तो देखते हैं। स्वागत है आप सभी का। एक बार सेशन को लाइक और शेयर जरूर कर देना बच्चों। आज, अ, आपको क्वेश्चंस फिजिक्स के तरफ से ज्यादा, अ, क्वेश्चंस मिलेंगे, भौतिकी के तरफ से ज्यादा क्वेश्चंस लेके आया हूं ताकि आपकी जो मैकेनिक्स है, जो यांत्रिकी है, साथ ही साथ, अ, जो, अ, स्टेट्स ऑफ मैटर यानी पदार्थ की अवस्था से सबसे ज्यादा जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं उससे कुछ सवाल आप अच्छे से कर पाएं। तो तैयार है आप सब? How is the जोश? नए साल में कैसा है जोश सभी को? अ, एकदम नमस्कार नमस्कार। <clears throat> सर आज आप अपने असली रूप में। अरे नहीं नहीं, मैं मेरी, अ, मतलब वही रूप है यार, थोड़ी सी मतलब, अ, कर लिया, टाइम नहीं मिलता था, छुट्टियों में टाइम मिल गया।
Okay, happy new year, happy new year, शुभ संध्या, शुभ संध्या। सर दाढ़ी में बहुत सही लगते हैं, कोई बात नहीं यार, फिर अपनी खेती है, उग जाएगी, ठीक है। चलिए स्टार्ट करें, स्टार्ट करें। नमस्कार नमस्कार नमस्कार। कोई बात नहीं, अभी स्टार्ट नहीं हुई है। सेशन को एक बार लाइक शेयर जरूर कर दें। और बेटा पहला सवाल स्क्रीन पे आ चुका है कि कॉर्क का एक टुकड़ा एक बर्फ ब्लॉक के अंदर एम्बेडेड होता है, यानी धंस जाता है, जो पानी में तैर रहा होता है। जब सारी बर्फ पिघल जाएगी तो पानी के स्तर का क्या होगा? यहां एम्बेडेड का मतलब होता है धंसा हुआ होना, एम्बेडेड का मतलब होता है धंसा हुआ होना, धंसा हुआ, धंसा हुआ होना। एम्बेडेड होने का मतलब होता है धंसा हुआ होना, ठीक है, इसका मतलब ये होता है। तो कहता है कॉर्क का एक टुकड़ा एक बर्फ ब्लॉक के अंदर एम्बेडेड होता है, धंसा हुआ होता है, जो कि पानी पे तैर रहा होता है। जब सारी बर्फ पिघल जाएगी तो पानी के स्तर का क्या होगा? बताइए क्या होगा सही जवाब? इट विल गो डाउन, यह नीचे चला जाएगा। इट विल कम अप, पानी का स्तर ऊपर चला जाएगा। It will remain at the same level, यह उसी स्तर पर रहेगा। या first it will go down and then it will come up, पहले यह नीचे जाएगा फिर वह ऊपर की ओर आएगा। चलिए माही प्रजापति और बाकी जितने लोग हैं अब सवालों की तरफ ध्यान देंगे, ठीक है। तो जवाब आने लगा है सुमन कुमार, श्रीकांत ठाकुर, शिवशंकर कुशवाहा, गोलू कुमार, सर्वेश कुमार, कुंदन। बिल्कुल आप सबने मेरी बातों का पूरा ध्यान रखा है कि जब कभी भी ऐसा क्वेश्चन आए कि एक पतीले में पहले से पानी है और उस पानी के अंदर एक बर्फ का टुकड़ा तैर रहा है और उस टुकड़े के अंदर एक कॉर्क फंसी हुई है, कॉर्क किसी भी आकार का, किसी भी आकृति का, किसी भी रंग का हो, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, बस इतना है कि कॉर्क उसके अंदर धंसा पड़ा है। जब ये बर्फ पूरे तरीके से गल जाती है, गलने के बावजूद जो जल का स्तर रहता है वो नहीं बदलेगा, क्योंकि समूह का वो पहले से ही अंग है, इसीलिए उसमें कोई बदलाव देखने को नहीं मिलेगा। सही जवाब option number C is the right answer, बिल्कुल सही। अगला सवाल, When a body is immersed in a fluid, जब किसी पिंड को किसी द्रव्य में डुबोया जाता है, the force of buoyancy of the fluid on the body depends on, तो शरीर पर द्रव के प्रवाह का बल यानी उत्प्लावन का बल किस पर निर्भर करता है? Immersed volume of the body, शरीर की विसर्जित मात्रा पर, डेंसिटी ऑफ द लिक्विड, तरल के घनत्व पर, acceleration due to gravity of the place, स्थान के गुरुत्वाकर्षण के कारण त्वरण पर, या ऑल ऑफ द अबव, इनमें से सभी पर। देखिए कोई भी, कोई भी अगर वस्तु, मान लो एक नौका है, एक मान लिया कि एक नौका है, ठीक है, अब ये नौका अगर पानी में ऐसे तैर रही है, ये पानी में ऐसे अगर तैर रही है, ये एक नौका है और ये पानी में ऐसे तैर रही है, ठीक है, ये पानी में ऐसे तैर रही है, तो इतना जो एरिया है इतना जो एरिया है, इतना जो एरिया है वो तो डूबा हुआ है ना पानी में, और उतने ही मात्रा का वो जल विस्तारित किया होगा, तो इसकी अपनी एक एमजी नीचे की तरफ काम कर रही होगी, मतलब एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी उस जगह पे लग रहा होगा। द्रव्य का घनत्व कैसा है इसके ऊपर भी डिपेंड करेगा। अगर इस जगह पे पानी के जगह हम शहद ले लेते तो उतना वो नहीं डूबता जितना कि अब डूब रहा है, मतलब घनत्व पर भी डिपेंड करता है। और कितना पानी वो विस्तारित करेगा ये तो माध्यम पे भी डिपेंडेंट है और त्वरण पे भी डिपेंडेंट है, गुरुत्वीय त्वरण पे। मतलब option number A B C तीनों सही है, तो सही जवाब इसका क्या हो जाएगा? Option number D, all of the above, उपरोक्त सभी बयान सही हैं। Option number D is the right answer. कितने लोगों ने ऑप्शन नंबर डी दिया? प्रियंका, आदिल, साहिल, अजीत, देवेंद्र, साहिल खान, वीरेश सिंह, अभी तक सबका जवाब गलत हुआ है। तो बेटा जिन लोगों ने, सोनू राज गुड इवनिंग, जिन लोगों ने सही जवाब नहीं दिया करेक्ट कर लेंगे। बेटा जब वस्तु, जब कोई भी वस्तु पानी में आंशिक रूप, रूप से या पूर्ण रूप से डूबी हुई होती है तो उसका गुरुत्वीय त्वरण, उसके द्रव्य का माध्यम और साथ ही साथ कितना आयतन जल का विस्थापित हुआ है, इन तीनों पर डिपेंड करता है। और यह है आर्किमिडीज का सिद्धांत, जिसे हम आर्किमिडीज प्रिंसिपल के नाम से अंग्रेजी में जानते हैं। तो सही जवाब इस सवाल का क्या हुआ? Option number D is the right answer. अगला सवाल क्वेश्चन नंबर तीन क्या कहता है? A pressure gauge for fluids is called. तरल पदार्थ के लिए दबाव नापने का यंत्र क्या कहा जाता है? हाइड्रोमीटर, मैनोमीटर यानी दबाव नापने का यंत्र, लैक्टोमीटर यानी जो दूध की शुद्धता को मापता है, या फिर एनीमोमीटर जो कि हवा की गति को मापता है। तो इंटेंसिटी ऑफ विंड एनीमोमीटर तो नहीं होगा, लैक्टोमीटर जल की शुद्धता को नहीं मापेगा। और दूसरी बात, <clears throat> तीसरा सवाल पूछा गया है, अब प्रेशर गॉज फॉर फ्लूइड्स, तो द्रव्यों के लिए क्या मैनोमीटर का इस्तेमाल किया जाता है या हाइड्रोमीटर का? बताइए क्या होगा सही जवाब। बेटा चैप्टर वाइज भी हो जाएगा, टेंशन ना लीजिए। लक्ष्मीकांता बहेरा, प्रवेश कुमार, उत्तम कुमार, ए बी सी या डी, ए बी सी या डी, ए बी सी या डी। कुछ लोग कह रहे हैं सर बी, कुछ लोग कह रहे हैं ए ए ए ए ए। बेटा मैनोमीटर, <clears throat> बैरोमीटर प्रेशर को मापता है और मैनोमीटर द्रव्यों के, द्रव्यों के अंदर दाब को मापता है। हाइड्रोमीटर विशिष्ट स्पेसिफिक डेंसिटी यानी द्रवित मात्रा को मापता है। जितने लोगों ने ऑप्शन नंबर ए दिया है बेटा आपका जवाब गलत है। जिन लोगों ने ऑप्शन नंबर बी दिया है बिल्कुल उनका जवाब सही है। हाइड्रोमीटर विशिष्ट पता स्पेसिफिक ग्रेविटी को मापता है, विशिष्ट गुरुत्वीय बल को मापता है, और मैनोमीटर जो है वो प्रेशर गॉज फॉर फ्लूइड्स यानी द्रव्यों के दाब को मापने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। बिल्कुल सही। <clears throat> अगला सवाल question number four, the aneroid barometer uses. अब जो एनरॉइड बैरोमीटर है, नॉर्मल बैरोमीटर जो होता है वो एटमॉस्फेरिक प्रेशर यानी वायुमंडलीय दाब को मापता है, लेकिन एनरॉइड बैरोमीटर जो है वो क्या उपयोग करता है? पारे का, आसूत जल यानी डिस्टिल्ड वाटर का, शराब का, या does not use any fluid.
या फिर does not use any fluid. बेटा कोई कह रहा है कि सर अंठावन नंबर में हो जाएगा क्या? बेटा कम से कम पैंसठ से सत्तर नंबर तो चाहिए ही है ना एनटीपीसी में। बताइए क्या होगा? एंड्रॉइड बैरोमीटर किसका इस्तेमाल करता है? ए बी सी या डी? ए बी सी या डी? मरकरी का इस्तेमाल करता है, डिस्टिल्ड वाटर का इस्तेमाल करता है, अल्कोहल का इस्तेमाल करता है, या फिर किसी भी चीज का इस्तेमाल नहीं करता? बताइए क्या होगा सही जवाब, ए बी सी या डी? कुछ लोग कहते हैं सर पारे का इस्तेमाल करता है, कुछ लोग कह रहे हैं सर आसूत जल का इस्तेमाल होता है। बेटा इसमें किसी चीज का इस्तेमाल नहीं होता, does not use any liquid, किसी भी तरल का वो उपयोग ही नहीं करता है। Option number D is the right answer. ना ही डिस्टिल्ड वाटर का, आसूत जल का, ना ही ये अल्कोहल का, ना ही पारे का। सही जवाब ऑप्शन नंबर डी होगा, ये किसी भी द्रव्य का इस्तेमाल नहीं करता, आसूत जल और मरकरी नहीं होगा। बेटे अगला सवाल, question number five, a device used to measure height above sea level. समुद्री सतह के ऊपर ऊंचाई को मापने के लिए किसका इस्तेमाल किया जाता है? बताइएगा क्या होगा जवाब, और जो लोग गलत कर रहे हैं वो सही करते चलेंगे। A device used to measure height above sea level, समुद्र तल से ऊंचाई मापने के लिए प्रयुक्त उपकरण एल्टीमीटर है, एनीमोमीटर है, डायलेटोमीटर है या पोटेंशियोमीटर है। तो पोटेंशियोमीटर का काम है दो बिंदुओं के बीच विद्युत विभवांतर को मापता है, है ना। तो ये तो ऑप्शन नंबर डी गलत हो गया। डायलेटोमीटर का मतलब होता है कोई कितना डायलेट कर रहा है, मतलब कोई कितना फैल रहा है, फूल रहा है, तो ऑप्शन नंबर सी भी गलत हो गया। एनीमोमीटर, एनीमोमीटर मतलब it is used to measure the intensity of wind, वायु की तीव्रता को मापता है, तो ऑप्शन नंबर बी भी गलत हो गया। एल्टीमीटर एल्टीट्यूड यानी ऊंचाई से संबंधित है, एल्टीट्यूड यानी ऊंचाई से संबंधित है, वायुयान हवाई जहाजों में इसका इस्तेमाल किया जाता है। सही जवाब option number A is the right answer, है ना। कई बार हॉलीवुड की मूवीज में आपने ये सब देखा होगा कि dropping level 10,000, level 8,000, level 7,000, 800 meters from the sea level, 500 meters from the sea level, 200 meters from the sea level, और जैसे ही वो टकराने वाला होता है तो कहते हैं guys ready for impact, ready for impact, we are about to crash, हम लड़ने वाले हैं, ये लड़ने के लिए तैयार रहें, लड़ने के लिए तैयार रहें, लड़ने के लिए तैयार रहें, और फिर वो टकराव से टक, टकराता है। और उस समय अगर आपने वर्ल्ड ये आ, क्या था, एक पिक्चर निकला था जिसमें माना जा रहा था कि पृथ्वी का विनाश हो जाएगा, वो मूवी का नाम याद नहीं आ रहा है, शायद आप लोग को याद आ जाए। कुछ दिसंबर के महीने में ही कुछ पिक्चर ऐसी निकली थी, उसमें टकराव से 800 मीटर की दूरी, टकराव से 600 मीटर की दूरी, टकराव से 2 मीटर की दूरी, और टकराई टकराई टकराई, ऐसा सुनने को मिलता है। अगला सवाल question number six, instrument used to measure atmospheric pressure, वायुमंडलीय दाब को मापने वाले उपकरण को क्या कहते हैं? पायरोमीटर, यूडियोमीटर, बैरोमीटर या हाइड्रोमीटर? बेटा आप तो बता दो, बड़ा आसान सा सवाल है। यस, 2012, क्या होगा जवाब? अजय मीना जी, विनय कुमार, अकुल, बारबरा, रामभम यादव, राहुल कुमार, रणवीर, कुंदन, आकाश, रॉकी, मुकेश, पंकज, ज्ञान प्रकाश, प्रियंका सिंह, सौरभ, नीलम। नीलम बेटा पीडीएफ एकदम डिस्क्रिप्शन लिंक में आपको मिल जाती है। सर आपका फेस चेंज है बेटा, फेस वही है, बस उसके ऊपर जो खेती होगी वो चली गई है ना, और कुछ नहीं है, फेस वही है। <clears throat> क्या होगा जवाब? ए बी सी या डी? बिल्कुल सही जवाब, barometer is the right answer. वायुमंडलीय दाब को मापने वाले उपकरण को हम बैरोमीटर कहते हैं। पायरोमीटर आपकी याद रखना बहुत तेज, मतलब to measure the surface temperature of sun, सूर्य और तारों के सतही तापमान को मापने के लिए जिस यंत्र का इस्तेमाल करते हैं वो पायरोमीटर है। अगला सवाल, a hydraulic brake is an automobile in an automobile uses. कहता है कि अगर ऑटोमोबाइल की बात करें, वाहनों की बात करें, तो वाहनों में जो हाइड्रोलिक ब्रेक लगी हुई है उसका इस्तेमाल क्या है? बल को संचारित करने के लिए एक तरल पदार्थ का इस्तेमाल करता है, मतलब वो किस सिद्धांत का इस्तेमाल करता है? या the force applied by the driver, चालक द्वारा लगाया हुआ बल होता है। Hydrogen gas and not any liquid, hydrogen gas और किसी तरल का इस्तेमाल नहीं किया जाता, या फिर एक वैक्यूम ब्रेक है। क्या होगा सही जवाब? Subhash Sen sir, my first class, आप बहुत अच्छा पढ़ाते हैं, thank you Subhash Sen जी, नमस्कार, welcome to the class. <clears throat> Sir आई लसीक है होगा क्या एनटीपीसी में? हाँ बेटा हो जाएगा, टेंशन ना लीजिए। नीतीश कुमार सर आप बहुत अच्छे लग रहे हैं, थैंक यू, थैंक यू. चलिए सेशन में फोकस करेंगे, हमारे ऊपर नहीं है ना, ये काम आएगा ये काम नहीं आएगा। वो एक पुरानी सोहनलाल द्विवेदी जी की लाइन फिर से दोहराता हूं, कई बार दोहरा चुका हूं कि तेल फुलेल क्रीम कंघी से नकली रूप सजाओगे या असली सौंदर्य लहू का आनंद पे चमकाओगे। तो इन बातों पे ध्यान रखते हुए डायरेक्टली अब सवालों पे आते हैं कि हाइड्रोलिक ब्रेक जो एक वाहन में लगा होता है वो किस सिद्धांत पर कार्य करता है, और इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर ए, बिल्कुल सही जवाब, वो एक द्रव्य का इस्तेमाल करता है ब्रेक को लगाने के लिए, ना किसी ड्राइवर द्वारा लगाया हुआ बल है, और किसी ड्राइवर में इतनी कुवत नहीं कि 2000 टन के गाड़ी को अपने पैरों से रोक दे, और ना ही किसी हाइड्रोजन गैस का इस्तेमाल होता है। वैसे लिक्विड हाइड्रोजन की बात करूं तो अंतरिक्ष में जो यान जाती हैं, स्पेस जो अंतरिक्ष यान होती है, उनमें लिक्विड हाइड्रोजन का इस्तेमाल किया जाता है, या रॉकेट का जो ईंधन है वो लिक्विड हाइड्रोजन है। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर एट, आठवां सवाल क्या कहता है? Mercury is used in barometer because, कहता है पारे का इस्तेमाल, पारे का इस्तेमाल बैरोमीटर में किया जाता है, कारण क्या है? Its density being very high 13.6 gram per centimetre cube, कहता है कि उसका घनत्व ज्यादा है, साधारण तापमान पर इसका वाष्प दाब छोटा होता है, यह अपारदर्शी है और कांच को गीला नहीं करता, या ऑल ऑफ द अबव। इसका सारा बयान सही है। कहता है कि सामान्य तापमान पर इसका वेपर प्रेशर यानी जो वाष्पीय दाब है वो काफी छोटा है, तो इससे क्या होगा, सारे जल्दी वाष्पित नहीं होते सामान्य तापमान पर। घनत्व बहुत ज्यादा है, तो घनत्व मतलब mass per unit area, obvious सी बात है ज्यादा है।
और ये अपारदर्शी है। अगर अगर, अगर पारदर्शी होता तो पारे के आर पार हमें दिखता, जैसे कि तापमापी यानी थर्मोमीटर में, या फिर आप चाप मापी यानी स्पिग्मोमैनोमीटर का भी आप इस्तेमाल करें, पुरानी वाली ट्रेडिशनल वाली, तो उसमें पारे का इस्तेमाल किया जाता था और पारा आर पार, पारे से आर पार नहीं दिखता। तो इसका मतलब ऑप्शन नंबर सी, बी और ए तीनों सही है। तो सही जवाब क्या हो गया? Option number D is the right answer. सही जवाब option number D is the right answer. अगला सवाल, the hydraulic jack to lift heavy vehicles in automobile service stations is of the applications of. कहता है ऑटोमोबाइल सर्विस स्टेशनों में जब भी आप रिपेयर के लिए, साफ सफाई कराने के लिए, सर्विसिंग कराने के लिए जाते हैं, तो जो बड़ी बड़ी वाहनें होती हैं, चाहे वो ट्रक हो, 407 हो, छोटी जो टेम्पो होती हैं या फिर फोर व्हीलर्स जितनी भी ले लो, तो उन सबको बड़े आसानी से ऊपर उठा लिया जाता है और फिर उनकी सर्विसिंग की जाती है। तो कहता है उस समय जो हाइड्रोलिक जैक का इस्तेमाल किया जाता है वो किस प्रिंसिपल पे आधारित है? पास्कल के नियम पे, आर्किमिडीज के सिद्धांत पे, बॉयल के नियम पे या फिर हुक के नियम पे? तो बेटा हुक का नियम तो जो है वो इलास्टिसिटी को दिखाता है, वो इलास्टिसिटी को दिखाता है, लोच के नियम को प्रदर्शित करता है। ऑप्शन नंबर डी गलत हो जाएगा। बॉयल्स लॉ कांस्टेंट टेम्परेचर की बात करता है, तापमान से कोई संबंध नहीं है। आर्किमिडीज प्रिंसिपल जल के विस्तारित होने पे और उत्प्लावन के नियम पर आधारित है, तो ऑप्शन नंबर बी भी गलत हो जाएगा। पास्कल का नियम कांस्टेंट प्रेशर पे काम करता है with respect to pressure and volume, तो सही जवाब option number A is the right answer. अगला सवाल क्वेश्चन नंबर टेन। बहुत तेज बच्चे, बहुत तेज, टॉपिक वाइज भी क्लास होगी, टेंशन ना लीजिए, कल से टॉपिक वाइज ही होने वाली है। सर थ्योरी वाली क्लास नहीं होगी क्या? बेटा आप थ्योरी पढ़नी है तो एकदम बैच में मिलेंगे हमसे, है ना। और बाकी आ, मैंने थ्योरी क्लास तीन दिन लेके मैंने देख ली, सैटरडे को भी लिया था, फ्राइडे को भी लिया था, थर्सडे को भी लिया था, और आप लोगों ने अच्छा टर्नअप अपना नहीं दिखाया था। तो जितनी भी आप थ्योरी पढ़नी होगी वो अब आप पेड में पढ़ोगे, यहां पे सिर्फ हम एमसीक्यूज और उससे रिलेटेड सारी बातें प्रैक्टिस करेंगे। अगला सवाल, और बाकी अगर आप चाहते हो कि नहीं सर हमें पढ़ना ही है, आपसे पढ़ना ही है, तो बेटा और तीन चैनल्स पे आता हूं, जैसे टीचर्स अड्डा पे, अड्डा जेई और नीट पे तीन बजे और पांच बजे, वहां पे आइए, साइंस आराम से मन लगा के रोज दो तीन घंटे थ्योरी पढ़िए। लेकिन जब SSC adda की बात आएगी तो नौ से दस के बीच में मैं एमसीक्यू ही कराऊंगा। अगला सवाल, क्योंकि अब समय कम रह गया है बच्चों, the instrument used to determine relative density of a liquid by the principle of flotation is. Flotation के सिद्धांत द्वारा तरल के सापेक्ष घनत्व को निर्धारित करने वाले, सर मैंने आपका कोड यूज करके महापैक लिया, उसमें लक्ष्य बैच को क्यों नहीं चल रहा है, वो इंक्लूड नहीं है क्या सर? प्लीज बेटा, बेटा सब कुछ इंक्लूड है एसएससी का महापैक में, सब कुछ इंक्लूड है, ठीक है। चलिए, हाँ, फ्लोटेशन के सिद्धांत पे यानी उत्प्लावन के नियम पर आधारित द्वारा तरल के सापेक्ष घनत्व को निर्धारित करने के लिए उपयोग किया जाने वाला उपकरण क्या है? मतलब सापेक्ष घनत्व को अगर मापना है तरल के, तो कौन से उपकरण का इस्तेमाल करेंगे? हाइग्रोमीटर का, हिप्सोमीटर का, हाइड्रोमीटर का या डेंसीमीटर का? तो बेटा डेंसीमीटर को मापने के लिए तो ये डेंसी डेंसिटी यानी घनत्व को मापने के लिए densimeter, hypsometer, sound waves, hygrometer, specific gravity और हाइड्रोमीटर होती है रिलेटिव डेंसिटी यानी सापेक्ष घनत्व को मापने वाला उपकरण। सही जवाब option number C will be the right answer, बिल्कुल सही जवाब। अगला सवाल question number 11, a lactometer is used to. Lactometer का इस्तेमाल कहां होता है? आपने बहुत सारे आप लोग गांव और शहरों से जुड़े हुए हैं, लेकिन जो अक्सर ऐसी भीड़ जो गांव से ज्यादा जुड़ी हुई है, आप जानते हैं कि सुबह सुबह लोग गाय अपने घर में पाले हुए गाय भैंस से दूध निकाल के अपने ही गांव के किसी एक सेठ के पास जाके बेच देते हैं, जिसका एक उचित मूल्य मिल जाता है और उसमें कितनी प्योरिटी और इंप्योरिटी है उसके आधार पर उनको रेट दे दिया जाता है। तो जो शुद्धता चेक करने वाला मशीन होता है वही लैक्टोमीटर है। तो वह स्पेसिफिक ग्रेविटी द्रव्यों का नहीं मापता, ना ही द्रव्यों का आयतन मापता है, यह तो दूध की शुद्धता का ज्ञात कराता है। सही जवाब option number C will be the right answer. अगला सवाल क्वेश्चन नंबर 12, बेटा सेशन को लाइक और शेयर करते चलें। Solids have definite shape, this is because, कहता है ठोस का निश्चित आकार होता है, ऐसा क्यों? क्योंकि उनके भीतर अणुओं के सामंजस्य की शक्तियां बहुत कम हैं, सामंजस्य की ताकत बहुत बड़ी है, the forces of cohesion are very large. बेटा सामंजस्य की ताकत या इसे हम कहते हैं ससंजक बल, कोहेसिव को कहते हैं ससंजक बल और आसंजन को हम कहते हैं असंजक बल। तो असंजक जब दो अलग अलग पदार्थों के बीच बल लग रहा हो और जो जब दो समान तरीके के अणु या परमाणुओं के बीच बल लग रहा हो तो उसे हम ससंजक बल कहते हैं। तो ससंजक बल की ताकत बहुत बड़ी होती है, आसंजक बल की शक्तियां बड़ी होती है या असंजक बल की शक्तियां कम होती हैं। सॉलिड्स का जो डेफिनेट शेप है उसकी वजह क्या है? बहुत ही आसान सा सवाल, बिल्कुल सही। जब एक ही तरह के अणु होंगे तो ससंजक बल की बात होगी और उनकी ताकत बड़ी होती है, इसीलिए ठोस का एक अपना एक निश्चित आकार होता है and that is why they are crystalline in nature, वो क्रिस्टलीकृत होती हैं। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर 13 है, the attraction of unlike molecules. अभी मैंने आपको बचाया बताया कि अगर समझ लो दो अणु सेम है, X और X सेम है, तो इन दोनों के बीच लगने वाला जो बल होगा वो कोहेसिव फोर्स होगा, यानी कि ससंजक बल होगा, ससंजक बल होगा। लेकिन अगर एक X है और एक Y है तो इनको जोड़ने वाला जो बल होगा वो एडहेसिव फोर्स होगा और एडहेसिव फोर्स को हम असंजक बल कहते हैं, असंजक बल कहते हैं। और यही सवाल आपसे पूछ लिया है कि आम सतह पर अणुओं के विपरीत आकर्षण को क्या कहा जाता है, तो उसे हम क्या कहते हैं? ऑप्शन नंबर सी, <clears throat> आम attraction of unlike molecules at the common surface. अच्छा, सतह की बात की गई है तो सतह की बात की गई और अनलाइक मॉलिक्यूल्स है तो एडहेसिव होगा ना। शांतनु दे बिल्कुल सही जवाब, option number A, adhesion force is the right answer, A will be the correct answer. अगला सवाल, इन अ रिवर, बहुत ही आसान आसान से सवाल हैं, तेजी से लाइक और शेयर करना ना भूलें और सेशन पे फोकस करें। सवाल है, इन अ रिवर, एक नदी में, द करंट्स आर फास्टेस्ट, जो धाराएं हैं वो तेज होती हैं। वेयर द रिवर इज, जहां नदी चौड़ी और उथली होती है, मतलब शैलो मतलब ये एकदम ऊपर, संकीर्ण और उथली होती है, चौड़ी और गहरी होती है, या फिर संकीर्ण और गहरी होती है। बताइए क्या होगा। एक ऐसी नदी जिसमें धाराएं बहुत तेज हैं, तो बेटा कहते हैं ना कि जितनी नदी गहरी होगी उसमें धाराएं उतनी शांत होगी, और जितनी नदी आ, मतलब कम गहरी होगी उसमें धाराएं उतनी चलती रहेंगी। तो इस हिसाब से क्या होगा चाहिए सब आ, सही जवाब ए बी सी या डी। नॉलेज डायरी का कहना है सर बी सही होना चाहिए, उथला मतलब ज्यादा गहरा नहीं होगा, तो गहरा वाला ऑप्शन तो पहले काट दीजिए, डीप वाला ऑप्शन काट दीजिए, है ना। ओल्ड इज गोल्ड, पुरानी लोगों की बातों को भी सुना होगा तो जवाब दे देते आप। और वो चौड़ी नहीं होती, वो शैलो होती है, वो शैलो होती है, वो चौड़ी नहीं होती, वो संकीर्ण यानी पतली होती है, सकरी होती है, जिसमें धाराओं का जो इंटेंसिटी है, जो तीव्रता है, वो काफी ज्यादा होती है। सही जवाब ऑप्शन नंबर बी होगा। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर पंद्रह, पीसेस ऑफ कैम्फर यानी पानी पर रखे कपूर के टुकड़े तेजी से बढ़ते हैं, इसकी वजह क्या है? अगर कपूर के टुकड़ों को पानी पर रख दिया जाए तो वो बहुत तेजी से बढ़ते हैं, इसकी वजह क्या है? डिफ्यूजन, विसरण, विस्कोसिटी, श्यानता, सरफेस टेंशन, सतही तनाव, या फिर कैपिलैरिटी जिसे हम कहते हैं केशिकात्व, इसे कहते हैं केशिकात्व। किस वजह से पानी पर रखे हुए कपूर के टुकड़े जो हैं वो तेजी से भागने लगते हैं, क्या वजह है? क्वेश्चन नंबर 15, तेजी से बताइए, ए बी सी या डी। बेटा सबसे पहले टेलीग्राम चैनल है बेटा Adda247 साइंस, है ना, Adda247 साइंस अगर आप सर्च करोगे टेलीग्राम पे तो ये आपको मिल जाएगा। टेलीग्राम चैनल है Adda247 साइंस, यहां पे आपको मिल जाएंगे हम, ठीक है। हाँ, तो पीसेस ऑफ कैम्फर, तो अगर कपूर के टुकड़े को, कपूर के टुकड़े को अगर आप पानी पे रख देते हो तो ये भागने इसलिए लगता है क्योंकि एक तो इसमें द्रवित अवस्था है ही नहीं, it does not has a liquid state, उसमें द्रवित अवस्था है ही नहीं, वो डायरेक्ट सॉलिड से गैस बनती है, मतलब ऊर्ध्वपातन के पद्धति का वो ये करती है, पालन करती है। तो ऊर्ध्वपातन के अगर पद्धति का वो फॉलो करती है, को फॉलो करती है, तो वो बाध्य है कि ऑटोमेटिकली तेज चले। साथ ही साथ जो सतही तनाव होगी वो सबसे निम्न होगी क्योंकि द्रवित अवस्था में वो जाने वाली ही नहीं है। तो चूंकि ठोस है, गैस में बदलेगी और खुले जल पे रखा हुआ है, तो द्रवित अवस्था ना होने की वजह से सतही ताप, सतही तनाव बहुत कम होगा। तो सही जवाब option number C will be the right answer. क्या वजह है? सतही तनाव का इतने, इतना कम होना कि आसानी से कपूर का पानी के ऊपर डोलना इस सवाल का मेन वजह होता है। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर 16 है। In compact porous soil, compact का मतलब होता है सख्त, कॉम्पैक्ट का मतलब होता है सख्त, सख्त मतलब रिजिड, जो हार्ड हो, ठोस हो, है ना, जो हार्ड हो, ठोस हो। और पोरस का मतलब होता है जिसमें आसानी से पानी या गैस या कोई भी चीजें अंदर जा सकती है, उसे हम कहते हैं पोरस। पोरस मिट्टी आप ये समझ लो जिसमें बहुत सारी केशनलियां यानी कैपिलरी चैनल्स बने हो, वैसी मिट्टी में the rising of water is due to. अब समझ लो मैं सिचुएशन आपको दे देता हूं, जून जुलाई की गर्मी हो, खेतों में आप जाते हैं तो खेतों में मिट्टियां कैसी होती हैं, ऐसे ऐसे फटी फटी होती हैं, ऐसी ऐसी फटी होती हैं। तो कहता है कि इन दरारों से जब पानी नीचे से ऊपर की ओर आती है, दरारों से जब पानी नीचे से ऊपर की ओर आती है, सूखी गर्मी में मान लो बारिश हुई और नीचे से पानी अब भर के ऊपर अगर आ रही है, तो इसकी वजह क्या होती है? कैपिलैरिटी, एकजुटता, आसंजन या श्यानता। क्या होगा सही जवाब बताइए बेटा। सीधा सीधा आंसर दिख रहा है ना कि अंदर केश नलियां बनी हुई थी तो उन्हीं केश नलियां से ये ऊपर चढ़ेगी, तो जितनी केश नलियां हैं यानी कैपिलरी ट्यूब्स हैं उनके माध्यम से जल ऊपर चढ़ता है। तो सही जवाब ऑप्शन नंबर ए केशिकात्व इनका बिल्कुल सही जवाब होगा, बिल्कुल सही, बहुत सही। एक बार सेशन को लाइक और शेयर करें भाई, आप लोग लाइक और शेयर नहीं करते, बहुत गलत बात है। सेशन को एक बार जल्दी से शेयर करके 1000 पहुंचाइए जल्दी से। अगला सवाल, अगला सवाल 1000 पे, चलिए अगला सवाल 1000 पे, जल्दी से एक बार सेशन को शेयर करें। <clears throat> अगला सवाल बेटा, इसमें सारी बातें जानते तो हो, विस्कोसिटी होता है एक ऐसा बल, अगर आप कह रहे हो ना सारे ऑप्शंस को, तो बेटा सारे ऑप्शंस आपको बताया गया है। विस्कोसिटी का मतलब होता है, श्यानता का मतलब होता है एक ऐसा बल जो अपने ही मूवमेंट को रोके। समझ लो हनी है, शहद है, शहद को अगर मैं बहाऊं तो वो ज्यादा तेजी से नहीं बह पाती, क्योंकि अपनी उसकी एक विस्कस यानी चिपचिपापन एक प्रवृत्ति है जो उसको रोकता है, उसे हम श्यानता कहते हैं। एडहेशन मतलब अलग अलग अणु हो तो उनके बीच एडहेसिव यानी असंजक बल लगता है, और कोहेशन मतलब एक तरीके के अगर अणु है तो उनके बीच ससंजक बल लगता है। बड़ा आसान है। Question number 17, mixing of two gases as a result of random motion of molecules. कहता है कि मान लो कि मैंने एक बोतल में ऑक्सीजन लिया और एक बोतल में हाइड्रोजन लिया और ऐसे खोल के हवा में मिला दिया, तो वो ऐसे फैल जाएंगे, वो ऐसे फैल जाएंगे हवा में। तो कहता है हवा में दो गैसों का मिलना अपने लगातार टकराव की वजह से क्या कहलाता है? डिफ्यूजन, इफ्यूजन, वेपोराइजेशन, सब्लिमेशन। प्रसार कहलाता है, बहाव कहलाता है, वाष्पीकरण कहलाता है या ऊर्ध्वपातन कहलाता है। ए, बी, सी या डी। सर थ्योरी कराइए बेटा, एकदम एकदम ठीक है। चलिए विस्कोसिटी, बिल्कुल एकदम सेशन को लाइक और शेयर करते चलेंगे। क्या होगा सही जवाब? ए, बी, सी या डी? बिल्कुल सही जवाब, बिल्कुल सही जवाब ऑप्शन नंबर ए डिफ्यूजन कहते हैं। अब बेटा देखो ना, जैसे अगर घर है तो घर में अगर ठंड का मौसम है तो अभी घर में जो ऑक्सीजन लेवल है घर के अंदर का, उसके अंदर पानी भी है, हाइड्रोजन ऑक्सीजन सब तो मिक्स्ड है ना गैस में। ऊष्मता अगर है हवा में, ह्यूमिडिटी अगर 27% भी है, मतलब हवा में जलवाष्प है। अब उसमें अगर आप सेंट या डिओड्रेंट लगाते हो या परफ्यूम इत्र लगाते हो तो वो फैल जाता है। किस विधि से? तो विसरण विधि से। तो विसरण विधि का मतलब होता है कि चाहे जल हो, ठोस हो या गैस हो, उसके अणु हो, परमाणु हो या आयन हो, जब उच्च सांद्रण क्षेत्र से निम्न सांद्रण क्षेत्र की ओर बहे तो एक अर्धपारगम्य झिल्ली द्वारा, तो उसे हम विसरण विधि कहते हैं। इफ्यूजन का मतलब होता है बाहर की तरफ निकलना, फव्वारा टाइप। वेपोराइजेशन वाष्पीकरण, एंड सब्लिमेशन ऊर्ध्वपातन, जिसमें ठोस गैस में या गैस ठोस में बदल जाए। Option number A is the right answer. अगला सवाल question number 18, when a bottle of perfume, अब जो मैंने अभी बात करी थी ना कि कमरे में अगर इत्र की बोतल खोल दी गई तो क्या होगा, तो कहता है कि अगर किसी कमरे में कोने में इत्र की बोतल खोल दी जाती है तो गंध पूरे कमरे में फैल जाती है। इसका एक उदाहरण क्या होगा? सतही तनाव। अब तनाव के वजह से तो परफ्यूम पूरे रूम में तो फैलता नहीं होगा, तो ऑप्शन नंबर ए तो गलत हो गया। ऑप्शन नंबर बी सी डी बचा है, कैपिलैरिटी, केश नलियां तो ऐसे कमरे में बन नहीं जाती, तो ऑप्शन नंबर बी भी गलत है। अब बचा श्यानता और डिफ्यूजन। अब श्यानता गुण द्रव्यों का है, तो ऑप्शन नंबर सी भी गलत हो गया। अब ऑटोमेटिकली देखो ऑप्शन एलिमिनेशन मेथड से ऑप्शन नंबर डी सही आ गया कि नहीं आ गया, आ गया कि नहीं आ गया, आ गया। तो सही जवाब ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, जिसमें उच्च सांद्रण क्षेत्र से निम्न सांद्रण क्षेत्र की ओर गैस के अणु भी अर्धपारगम्य झिल्ली द्वारा आर पार हो जाते हैं। अभी बताया, सही जवाब ऑप्शन नंबर डी। अगला सवाल, When a bowler spins a ball, मान लो मुतैया मुरलीधरन है, ऐसे करके ऐसे फेंक रहे हैं, या फिर रविचंद्रन अश्विन है, रविचंद्रन अश्विन फेंक रहे हैं, रविचंद्रन अश्विन फेंक रहे हैं, या फिर अजंता मेंडिस फेंक रहे हैं, कोई भी स्पिनर का हम नाम ले लें, तो जब एक गेंदबाज किसी गेंद को घुमाता है तो गेंद अपनी दिशा बदलती है। इसका कारण क्या है? Turbulence caused by the wind, हवा के कारण अशांति, बायंसी ऑफ एयर, हवा में वो गेंद उछलता है, उत्प्लावन, वायु पर असमान दाब, unequal pressure acting on it, या हवा की दिशा में अचानक परिवर्तन, या हवा का दिशा अचानक बदल देता है। ऐसा तो है नहीं ना कि भाई इंडिया पाकिस्तान का मैच चल रहा है, इंडिया खेल रहा था तो अचानक कुछ नहीं हुआ, जब पाकिस्तान खेलने लगा तो अचानक से हवा की दिशा बदलने लगी और पाकिस्तान वाले मार मार के 10 विकेट से हरा दिए। उस दिन गलती थी तो मानना होगा, हम अच्छा नहीं खेले तो हमें मानना होगा। हम ये नहीं कह सकते कि हवा की दिशा बदल गई। और हवा के टर्ब्यू हवा की अगर टर्ब्यूलेंस हद से ज्यादा होगी तो मैच रद्द कर दी जाएगी, ना कि उस तेज हवा में गेंद खेली जाएगी। और वो गेंद इतनी हल्की भी नहीं होती कि हवा से ऐसे घूम जाए। लेकिन स्पिन अलग अलग इसलिए हो जाता है क्योंकि जो प्रेशर होती है वो हम बदल देते हैं। क्योंकि अगर एक तरफ स्पिन कराना हो तो एक तरफ को देखना हमेशा बॉलर्स क्या करते हैं, रगड़ते रहते हैं, रगड़ते रहते हैं, तो जो शाइनी पोर्शन होती है वो उस तरफ घूम जाती है। अगर समझ लो ऑफ स्पिन कराना है तो गेंद को ऐसे पकड़ के शाइनी पोर्शन को और उस तरफ से हम ऐसे घुमाते हैं। अगर लेग स्पिन कराना है तो ऐसे घुमाते हैं, तो अंदर से बाहर की ओर जाएगा। ऑफ स्पिन होगा तो अंदर बाहर से अंदर की ओर आएगा। तो ये सब अलग अलग दबाव की वजह से होता है, ना कि किसी और वजह से। सही जवाब option number C is the right answer. और काफी देख के खुशी हो रही है कि सबने एक सिरे से ऑप्शन नंबर सी दिया, बिल्कुल सही। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर 20 क्या कहता है? The property of a fluid, एक द्रव्य का वह गुण जिससे वह अपने सापेक्ष गति को ही रोकता है, उसे हम क्या कहते हैं? अभी मैंने शहद के एक गुण के बारे में आप सबको बताया था कि शहद हो या पारा हो या फिर घी हो, अगर आप लेके ऐसे ही फैलाओ तो वो ज्यादा दूर नहीं फैलती जितनी कि एक जल फैलती है। तो इसका मतलब जल की जो श्यानता है वो सबसे कम है, लेकिन शहद का या जिसमें जितना ज्यादा चिपचिपापन होगा वो अपने गति को ऑटोमेटिकली खुद ही रोकेगी। तो द्रव्य का वह गुण जिससे वो अपने गति को रोके उसे हम क्या कहते हैं? श्यानता यानी विस्कोसिटी कहते हैं। Option number D will be the right answer. बोलो चमका कि नहीं चमका? Option number D will be the right answer. बेटा आज पदार्थ की मात्रा, पदार्थ की अवस्था से लगातार एक एक करके सारी बातें बताई गई हैं, ठीक है। Learning points theory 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 theory, सारे लोग थ्योरी कह रहे हैं बेटा, एकदम D is the right answer. अगला सवाल क्वेश्चन नंबर 21, पाउडर क्लिंग्स। अब जल्दी से एक बार सेशन को लाइक और शेयर कर दीजिए। श्रवण कुमार नमस्कार नमस्कार, सारे लोग एक बार सेशन को लाइक और शेयर करेंगे। बताइए, कहता है कि जब हम पाउडर लगाते हैं तो वो हमारे त्वचा से चिपक जाता है, इसका कारण क्या है? तो बेटा त्वचा हो गया एक्स और पाउडर हो गया वाई, तो जब एक्स और वाई के बीच में कोई अटैचमेंट होती है तो बल कैसा लगता था? ससंजक का, असंजक का, केशनली का या अवशोषण का? तो बेटा अवशोषण तो होगा नहीं, केशिका की कार्रवाई भी होगी नहीं। अब बचा ससंजक और असंजक बल, तो ससंजक बल लगता है या असंजक बल लगता है? क्या होगा जवाब? कंचन वाड़खेड़े, ऋषभ कुमार, सोमी अली, रियू चौधरी, राम कुमार साहू, लर्निंग पॉइंट, हिमानी, सिकुर, रणबीर कुमार, कुटुन भट्ट, श्रीकांत ठाकुर, अरविंद लोधा, प्रिया यादव, नरेंद्र, मलिक इकबाल, अजमत प्रवीण, मिथिलेश, शिकुर करोवा, सुशील, कमलेश, श्वेता, मुरारी, आराधना, प्रमोद, श्रावण, शिवम, सभी को नमस्कार है भाई। सेशन को एक बार शेयर करेंगे। बनारसी पान नमस्कार नमस्कार। चलिए सोनू कह रहे हैं सर क्लीन शेव करा लिए, सही नहीं दिख रहा है। बेटा कौन सा ब्याह रचाना है मेरे साथ तुझे, क्या टेंशन ना ले। तो अलग अलग जब होगा तो लगने वाला बल एडहेशन होगा। तो पाउडर इसलिए चपकती है, चिपक जाती है त्वचा से, क्योंकि अलग अलग बलों के बीच लगने वाला जो बल होता है वो असंजक बल होता है, और जब अगर समान तरह के अणु हुए तो ससंजक बल होता है। तो सही जवाब इसका क्या हो जाएगा? Option number B is the right answer. अगला सवाल क्वेश्चन नंबर 22, द फैक्ट दैट, तथ्य यह है कि एक ही दिशा में करीब समानांतर पाठ्यक्रमों में यात्रा करने वाले दो बड़े जहाज एक दूसरे की ओर बढ़ते हैं और इसके द्वारा समझाया जा सकता है। कहता यह है कि अगर दो बड़े-बड़े जहाज ले लिए जाएं, मान लो ये एक बड़ा जहाज है पानी वाला और ये एक बड़ा जहाज है, तो कहता है जब वो अगर एक ही चाल से बढ़ते रहे तो एक समय ऐसा आएगा कि दोनों एक ही दिशा में लड़ने की ओर मजबूर हो जाएंगे। मतलब ये भी इस तरफ आएगा और ये भी इस तरफ आएगा। इसकी वजह क्या है कि अगर दो बड़े बड़े जहाज समानांतर तरीके से, रीजनिंग और साइंस की क्लास कितने बजे बेटा? रीजनिंग छह बजे, साइंस नौ बजे, ठीक है ना पिंटू मीना जी, ध्यान रखिएगा, ठीक है एकदम। तो कहता यह है कि अगर दो बड़ी बड़ी जहाजें हैं वो पानी में चल रही हैं तो अचानक ही दोनों एक साथ एक ही पथ पर आ जाती हैं, टकराने की स्थिति बन जाती है। क्या होगा इसका वजह? बर्नौली का प्रमेय, जो जिससे जहाज बनी हुई है, जिससे जहाज बनी हुई है उसका चुंबकीय गुण, जहाज अगर चुंबक का बना हो तो छोटी छोटी कई जहाजों को खींच लेगा, तो ऑप्शन नंबर बी गलत है। उसके बाद न्यूटन की गति का तीसरा नियम, न्यूटन का गति का तीसरा नियम दो चलते वक्त भी लगना चाहिए, टकराव के वक्त ही क्यों लग रहा? ऑप्शन नंबर सी गलत। Earth gravitational force, earth gravitational force चिपकाएगा नहीं, उल्टा अपनी तरफ खींचेगा, तो ऑप्शन नंबर डी गलत। तो option number B C D तो गलत हो गया। अब आते हैं बर्नौली के प्रमेय पे। तो बर्नौली का प्रमेय यह कहता है कि लगातार एक धारा प्रवाह से अगर द्रवित द्रव्य बहती है तो बहते बहते वो एक पतली सी मोड़ ले लेती है, स्ट्रीमलाइन फ्लो ही होगा लेकिन फिर वो पतली सी मोड़ ले लेती है और वहां से धारा प्रवाह जो होता है वो काफी तेज हो जाता है। तो एक साथ अगर दो जहाजें चलती रहती है, चलती रहती है, चलती रहती है और धारा प्रवाह बनी रहेगी, स्ट्रीमलाइन फ्लो बना रहेगा, तो एक समय ऐसा आएगा कि दोनों आपस की तरफ आकर्षित होने लग जाएंगी। और इसकी वजह है बर्नौली का सिद्धांत। बर्नौली का सिद्धांत यही कहता है कि प्रेशर ऑफ द फ्लूइड्स, जो द्रव्यों का दबाव है और जो उनका अपना वजन है और उनकी गति है, ये सारी एक साथ ऐड होके उन दोनों को एक ही कक्ष में लाने लगता है, जिसका सही जवाब option number A is the right answer. अगला सवाल गुरु अविल की तरफ से आपको प्यार भरा नमस्कार, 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 सभी को नमस्कार है भाई। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर तेईस क्या कहता है? कहता है कि एक मनुष्य है जिसकी वजन 50 किलोग्राम है, ध्यान से समझिएगा, 50 किलोग्राम वजन है, तो कहता है उसका आभासी भार कितना होगा, और वो क्या कर रहा है, तैर रहा है एक तालाब पर। तो तालाब पर आप एकदम शरीर को हल्का करके छोड़ दीजिए और, और अगर आपका शरीर तैरने लगे। अभिषेक यादव सर बुक नहीं आई हमारी, दस दिन हो गया बेटा, अभी दस ये पच्चीस दिसंबर नौ वर्ष इकतीस दिसंबर का ही ऑफिसेज बंद थी, जल्दी आ जाएंगी, टेंशन ना लो, अभी वो डिलीवरी कोरियर सर्विस की बात है, वो पहुंच जाएगी। स, सवाल पे आए बेटा, दो तरीके की भार होती है किसी भी वस्तु की, एक होती है वास्तविक भार और एक होती है आपकी आभासी भार। वास्तविक मतलब जो आपके एमजी के वजह से लग रहा है, और आभासी जो आप फील कर रहे होते हो। फील इसलिए कर रहे होते हैं क्योंकि जी बदल रहा होता है, जी ऊंचाई और गहराई के साथ बदलता रहता है। तो कहता है अगर एक आदमी 50 किलोग्राम का झील पर पानी, झील की पानी पर तैर रहा है तो उसका एपरेंट वेट यानी उसका आभासी भार कितना होगा। तो बेटा अगर वो पूरा पूरे तरीके से तैर रहा है, मतलब पूरा वजन पानी ने विस्थापित कर दिया है, तो जितना वजन उसका है उतना ही वजन का पानी हट गया होगा, इसीलिए पानी शरीर तैर रहा है। तो सही जवाब क्या होगा? Option number C will be the right answer. कोई दिक्कत तकलीफ वाली बात नहीं है।
बिल्कुल सही। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर 24 क्या कहता है? The attraction between similar molecules is called. कहता है कि एक ही तरह के अणुओं के बीच आकर्षण को क्या कहते हैं? समान अणुओं के बीच आकर्षण को क्या कहते हैं? जड़ता, इनर्शिया, एडहेसन, आसंजक बल, कोहेशन, एकजुटता या ससंजक बल, फ्रिक्शन, या हम इसे कह सकते हैं घर्षण। तो घर्षण इसकी वजह बनेगी, ससंजक बनेगी इसका वजह, या असंजक बनेगी इसका वजह, या जड़त्व बनेगी इसका वजह, या फिर जड़ता यानी जड़त्व इसका बनेगा वजह। तो बेटा जब भी अलग अलग हो, सिमिलर है ना, अलग अलग हो तो एडेशन और सिमिलर हो तो कोहेशन, यानी ससंजक बल इसका कारण होगा, ससंजक बल इसका कारण होगा। सही जवाब option number C will be the right answer. अगला सवाल 25वां सवाल क्या कहता है? बैरोमीटर किसके द्वारा खोजी गई थी भाई? इन्वेंट किसके द्वारा, किसके द्वारा आविष्कार की गई थी? Benjamin Franklin, Thomas Alva Edison, Torricelli या माइकल फैराडे। क्वेश्चन नंबर 25 जल्दी बताइए क्या होगा सही जवाब। बेटा थ्योरी करवा देंगे, टेंशन ना लीजिए। क्या होगा सही जवाब आगे बताइए, तेजी से तेजी से बताइए। Barometer was invented by Michael Faraday, Torricelli, Thomas Alva Edison, Benjamin Franklin. क्या होगा सही जवाब? ए, बी, सी या D? Michael Faraday, Torricelli, Thomas Alva Edison, Benjamin Franklin. क्या होगा सही जवाब? B is the right answer, right? Torricelli invented barometer. बेटा इन सब जवाबों में भी टाइम लोगे क्या? बेटा क्लास वन टू के बच्चे इसका जवाब तेजी से देंगे, आपसे तेजी से देंगे। इसमें भी कुछ लोग, कुछ लोग महादेव की लाडली सी कह रही हैं, बेटा गलत है, ठीक है ना। टॉरिसेली सही जवाब होगा। अगला सवाल, यूनिट ऑफ हीट एनर्जी, ऊष्मा ऊर्जा की इकाई क्या होती है? वॉट डिग्री जूल अर्ग, ऊष्मा ऊर्जा की इकाई क्या होती है? वॉट डिग्री जूल या अर्ग, क्या होगा सही जवाब? सर आपका पढ़ाया हुआ दिल दिमाग में बैठ जाता है, दिल से शुक्रिया, thank you, thank you mister King ji, नमस्कार। चलिए, अंजलि पटेल, रोशन कुमार, कौशल, रेणु दीक्षित, अंजलि पटेल, गुरु, Gururaj R Shetty, Lalit Kumar, Vikas, mister King, Dheeraj Sikur, welcome to the session. बताइए क्या होगा सही जवाब। सेशन को एक बार शेयर करते चले। तो बेटा हीट की जो इकाई होती है उसे हम कहते हैं कैलोरी, कैलोरी। और कैलोरी जो होती है, एक कैलोरी वो चार दशमलव एक आठ छह जूल के बराबर होती है। <clears throat> तो अर्ग जो यूनिट होगी वो एसआई नहीं होगी, वो अर्ग तो हो जाएगी आपकी क्या, अर्ग जो होगा हो जाएगी वो हो जाएगी आपकी सीजीएस में।
डिग्री जो हो जाती है वो कोण वगैरह को संबोधित करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, लैटिट्यूड लॉन्गिट्यूड के लिए, और वॉट शक्ति को इस्तेमाल किया जाता है, शक्ति के लिए इस्तेमाल किया जाता है। तो सही जवाब क्या हो जाएगा? Option number C will be the right answer, क्योंकि हीट की एसआई यूनिट कैलोरी है और एक कैलोरी चार दशमलव एक आठ छह जूल में बदली जा सकती, और वैसे ही एक जूल को, एक जूल को अगर हम बदल दे कैलोरी में तो 0.24 कैलोरी के बराबर हो जाती है, शून्य दशमलव दो चार कैलोरी के बराबर हो जाती है। सही जवाब क्वेश्चन नंबर 26 का ऑप्शन नंबर सी होगा। ठीक है, अगला सवाल question number 27, solar radiation is preferred to other sources of energy because, कहता है सौर विकिरण को ऊर्जा के अन्य स्रोतों के लिए पसंद किया जाता है, क्यों? क्योंकि इट इज प्रैक्टिकली इनएग्जॉस्टिबल, यह व्यवहारिक रूप से अटूट है, इसे हम बर्बाद नहीं कर सकते। It is the cheapest form of energy, सबसे सस्ती है सौर ऊर्जा। It does not cause pollution, इससे कोई प्रदूषण नहीं होता, या ऑल ऑफ द अबव। तो बिल्कुल सही जवाब option number D will be the right answer. इससे कोई प्रदूषण नहीं होता, या ऊर्जा का सबसे सस्ता रूप है, या व्यवहारिक रूप से इसे हम खत्म नहीं कर सकते। सही जवाब क्या हो जाएगा? Option number D will be the right answer. मानते हैं कि नहीं मानते हैं? बिल्कुल सही। सर आज आप तो कतई जहर लग रहे हो। Renu Dixit thank you so much sir. आपको पता कैसे, क्या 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 आपको पता है आ, कैसे कि हम नए हैं, रीजनिंग की क्लास लेते हैं, हम आपकी क्लास का नोटिफिकेशन नहीं आया बट ऑन कर लिया है अब। ओके ओके, तो रेनू दीक्षित दी रोजाना आप आइए। कोयले की धरती से मुकेश जी आपको भी नमस्कार है, थैंक यू थैंक यू. रोजाना आप सब आइए और क्लास लीजिए। सर सबसे ज्यादा क्वेश्चंस कहाँ से पूछता है, फिजिक्स केमिस्ट्री या बायोलॉजी? बेटा बायोलॉजी और केमिस्ट्री से। फिजिक्स से आपके एक दो न्यूमेरिकल्स या मैक्सिमम आपको वजह पूछता है, जो वजह आज मैं करवाया हूं। Good evening everyone, good evening. बेटा रोज समय पे आ जाया करो आप लोग, है ना, और सेशन को रोजाना लाइक और शेयर एक बार कर दिया करो। इसके अलावा बेटा देखो जिनको थ्योरी पढ़नी है, मैं आपको देखो यहां बता देता हूं, एक चैनल है अड्डा जेई एंड नीट, लेकिन आप लोग तो आओगे नहीं, है ना, कहोगे कि सर वहां तो हाई लेवल है। अरे बेटा ज्ञान विज्ञान का है, ज्ञान विज्ञान का है, तो टेंशन नहीं लेना है, जो सीखोगे अच्छा सीखोगे और बेहतर सीखोगे, आगे आने वाले एग्जाम में काम भी आएगा। एक हमारा यूट्यूब चैनल है, उस यूट्यूब चैनल का नाम है अड्डा जेई और नीट। उसमें शाम तीन बजे और शाम पांच बजे मैं रोजाना आता हूं, तो इसमें आया करो ना, इसमें आके थ्योरी पढ़ लिया करो, काफी अच्छी अच्छी चीजें आराम से बातें होंगी। और नौ बजे SSC adda पे तो आ ही रहा हूं, SSC adda पे नाइन पीएम एवरी डे मैं आऊंगा ही, जिसपे एमसीक्यू कराऊंगा, तो रोज तीस सवाल आप यहां कर लोगे, तीस से चालीस सवाल, तो यहां एमसीक्यू कीजिए, वहां थ्योरी पढ़िए, क्या दिक्कत है। इसके अलावा एक टीचर्स अड्डा है जहां लोग शिक्षक बनते हैं, एग्जाम को देके डायरेक्ट टीचर बनते हैं, तो टीचर्स अड्डा पे रोजाना दो बजे आइए ना, वहां फिजिक्स भी पढ़ने को मिलेगा, केमिस्ट्री भी पढ़ने को मिलेगा, बायोलॉजी भी पढ़ने को मिलेगा, सब कुछ आपको अवेलेबल होता है। ठीक है, टाइम देख लो और नहीं तो स्क्रीनशॉट ले लो ताकि अगर कोई दिक्कत ना हो। नौ बजे SSC adda पे, दो बजे टीचर्स अड्डा पे, और तीन बजे और पांच बजे अड्डा यूट्यूब जेई और नीट पे। ठीक है, <clears throat> चलिए आगे चलते हैं। एफसीआई वालों की प्रिपरेशन होती है सर, बेटा हर चीज की प्रिपरेशन होती है रेनू, हर चीज की। साइंस इज वन, बस वो डाइवर्स है। जब एमबीबीएस करने के लिए लोग तैयारी करते हैं तो ज्यादा पढ़ना होता है, डीप डेप्थ में पढ़ना होता है। जब सीजीएल करते हो तो बहुत संकीर्ण होता है, ग्रुप डी करते हो तो एकदम जुबान पे धड़ल्ले से उड़ाते जाओगे, ठीक है ना। Thank you Pradeep ji, thank you. Biology hard लगता है बेटा, एकदम इजी हो जाएगा, कभी आओ तो सही। Anas Khan thank you, Pradeep Verma thank you, thank you, thank you. चलिए स्पैम ना करें, एक बार सेशन का नाम लीजिए। प्रकाश यादव जी आपका भी नाम लिया जाएगा, टेंशन ना लीजिए। अगला सवाल, <clears throat> the direction of heat flow between two objects depends on. कहता है मान लो एक वस्तु एक्स है और एक वस्तु वाई है, तो एक्स से वाई पर या वाई से एक्स पर अगर ऊष्मा का स्थानांतरण हो रहा है तो वो किस पर निर्भर करेगा? देयर हीट कंटेंट, उनके अंदर ऊष्मा कितना है इस पर निर्भर करेगा। देयर मासेस, उनके द्रव्यमान पर डिपेंड करेगा कि कितने बड़े हैं। देयर टेम्परेचर, उनके तापमान पर निर्भर करेगा। या whether they are solid, liquid और इन गैसियस स्टेट, या फिर वो द्रवित अवस्था में है, ठोस अवस्था में है या गैसीय अवस्था में है, किस पे डिपेंड करेगा? बताइए क्या होगा सही जवाब, ए बी सी या D? <clears throat> Thank you Shivam, thank you, thank you. बताइए, the direction of heat flow between two objects depend on their heat contents, their masses, their temperature, when they are solid, liquid और इन गैसियस स्टेट। लखन ऋतुराज, लखन ऋतुराज हम झारखंड से हैं, बिल्कुल बिल्कुल। सर छोटा दिख रहा है, क्या छोटा दिख रहा है बेटा? Neepu Jeet BSc in physics, thank you. Amit sir love you. Shivam Saini thank you, Shivam thank you. Bansidhar ji ना नमस्कार नमस्कार नमस्कार। विजेंद्र कुमार आपका भी नाम लिया गया है, टेंशन ना लीजिए। सर वहां हिंदी में भी समझाते हैं, बट कौन सर वहां हिंदी में भी समझाते हैं? हाँ सब जगह समझाते हैं हिंदी में भाई, <laughs> हिंदी इंग्लिश हर जगह समझाते हैं, ऐसा टेंशन मत लेना कि वहां अंग्रेजी ही बोलते हैं। सर हिंदी क्वेश्चन रीड, बेटा हिंदी क्वेश्चन ही रीड किए हैं। जो वस्तुओं के बीच ताप प्रवाह किस पर निर्भर करती है? उनकी गर्मी सामग्री, उनकी जनता मतलब उनके द्रव्यमान, मासेस मतलब द्रव्यमानों पर, उनके तापमानों पर। तो बेटा कितना ही बड़ा आकार हो वो गर्म ही ना हो तो काम नहीं होगा, और उनके तापमान पे डिपेंड करेगा। अब कहोगे कि सर उस हिसाब से तो पहला भी सही होना चाहिए था। बेटा अगर कोई एक डिग्री पे भी है तो एक डिग्री का हीट है ना उसमें, तो उससे हम उसके हीट ट्रांसफर के बारे में बात नहीं कर सकते। लेकिन अगर कोई 40 पे है, कोई 10 पे है तो हीट ट्रांसफर होगा, मतलब उनके तापमान पर सबसे ज्यादा डिपेंड करेगा। सही जवाब option number C is the right answer. अगला सवाल, <clears throat> सर फोर का फोर ऑप्शन ठीक है, चार का चार ऑप्शन ठीक है, एक्सप्लेन भी कर दो।
फोर का फोर ऑप्शन, चार का चार option. Heat flow, their heat content, heat content पे भी डिपेंड करेगा, मासेस पे भी, their temperature whether they are solid, liquid और इन गैसेस टेम्परेचर। बेटा जब आप, मैं आपको बता देता हूं, हीट एनर्जेटिक्स, हीट डायनामिक्स को पढ़ोगे, जहां पे एंट्रोपी, एंथैल्पी, कुछ लोग इसमें परेशान हो जाएंगे, enthalpy, entropy, heat energy, heat of sublimation, heat of formation, इन सब की बात करोगे ना तो उस आधार पे ये चारों सवाल, चारों ऑप्शंस जो हैं ऑटोमेटिकली एक्सप्लेन किए जा सकते हैं। बट जब बात आती है group d की, एमटीएस की, सीएचएसएल की, तो बेटा वो थर्मोडायनेमिक्स के इंटरनल पोर्शंस पे नहीं जाते, वो डायरेक्टली ये बताते हैं कि ऊष्मा का प्रभाव दो वस्तुओं में कब होगा। तो नॉर्मल सा बात है, जब एक उच्च सांद्रण पे हो, एक निम्न सांद्रण पे हो, बहुत कम डिफरेंस पे नहीं होगा। सही बात है। वैसे तो देखो तो सॉलिड्स में भी ट्रांसफर होता है, लिक्विड में भी होता है, गैस में भी होता है, तीनों अवस्थाओं में भी होता है। उनके द्रव्यमान पे भी डिपेंड करेगा, उनके हीट कंटेंट पे भी डिपेंड करेगा। लेकिन सबसे ज्यादा बेहतर कौन है with respect to group D? Option number C. तापमान ही नहीं होगा तो क्या चेंज होगा भाई? अनस खान क्लियर है? <clears throat> अगला सवाल, question number 29, metals are good conductors of heat because, कहता है कि जितने भी धातु हैं वो अच्छे चालक हैं ऊष्मा के, इसके, इसकी वजह क्या है? उनके पास मुक्त इलेक्ट्रॉन्स हैं। जैसे कभी कभार ये जैसे हम लगा के पढ़ा रहे हैं ना, हाँ सवाल जवाब एग्जैक्टली, ये जो है ना, ये कभी कभी बहुत तेजी से अगर चलते रहो <clears throat> ऐसे चलते रहो तो दिन भर अगर हम चलते हैं ना तो हमारे शरीर के बाहरी सतह पर मुक्त इलेक्ट्रॉन्स आके स्थिर हो जाते हैं, स्टैटिक हो जाते हैं, और जैसे ही उसको कोई न्यूट्रल बॉडी मिलता है तो तुरंत वो ट्रांसफर हो जाता है, तुरंत वो ट्रांसफर हो जाता है। जैसे आपने देखा होगा कि कभी कभार आप बाहर से आए और अचानक से जाके जैसे ही बेड पे या सोफा पे बैठे तो हल्की सी कोहनी लग गई या कुछ टच हो गया तो झन्न से एकदम करंट सा मारता है। होता क्या है, जो फ्री इलेक्ट्रॉन्स आपके चलने फिरने की वजह से आपके बॉडी पे आ गई थी, वो न्यूट्रल बॉडी के मिलते ही ट्रांसफर लिया, मतलब पॉजिटिव नेगेटिव ऑटोमेटिकली रीडिस्ट्रीब्यूट हुआ। तो that redistribution of charges make that conduction happen, मतलब उस चालन की वजह वो इलेक्ट्रॉनों का ट्रांसफर ही था। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? They contain free electrons. It is due to the movement कि इलेक्ट्रिसिटी या फिर हीट का कंडक्शन आसानी से हो पाता है। एटम्स कोलाइड फ्रीक्वेंटली, ये नहीं होगा। They have reflecting surfaces, reflecting surfaces से प्लेन पोलराइज्ड लाइट ही अपने माध्यम में गर्माहट ला सकती है। इसीलिए डेक्स्ट्रो और लीवो का कंसेप्ट आया जब ग्लूकोज के बारे में बात करते हैं। एक ही ग्लूकोज के मॉलिक्यूल का फॉर्मूला, बेटा आप ज्यादा अंदर चले जाएंगे तो कहोगे कि सर ये group d है, और कुछ लोग इसमें इंजीनियर डॉक्टर बनने लगते हैं। तो बेटा इंजीनियर डॉक्टर की पढ़ाई करनी है तो तीन बजे और पांच बजे मिलिए, और यहां group d लेवल के लिए एकदम धड़ाधड़ सवाल जवाब कीजिए। अब देखो थोड़ा सा अंदर जाके एक बार समझा देता हूं। एक ही ग्लूकोज है, एक ही ग्लूकोज है, लेकिन इस ग्लूकोज के स्ट्रक्चरल फॉर्मूला को अगर मैं दिखाऊं तो बड़ा ही अजीब सा दिखेगा। C H two O H, H O H, H O H, छह कार्बन दिखाऊंगा, अलग अलग हाइड्रोजन और OH का पोजीशन दिखाऊंगा। अब एक तरफ C H two O H, इधर C, इधर H, इधर ऐसे C, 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 इधर C H two O H और इधर H O H, इधर H O H, इधर H और इधर OH कर दो, इधर H और इधर OH कर दो। तो बेटा जब तक ये इस स्ट्रक्चर में है तो ये मैनोज है, और जबकि है ये C six H twelve O six ही है, ग्लूकोज ही, लेकिन ग्लूकोज के स्ट्रक्चरल अरेंजमेंट में मैंने बदलाव किया तो ये मैनोज हो गया। और इसी के स्ट्रक्चरल अरेंजमेंट को फिर मैं घुमा दूं, मतलब दूसरे के जगह मैं चौथे पे चेंज कर दूं तो ये गैलेक्टोज हो जाएगा। तो C2 पर H को इधर और OH को उधर कर दोगे तो मैनोज हो जाता है, और C4 पे H को इधर OH को उधर कर दोगे तो गैलेक्टोज हो जाता है। ये सारी चीजें बेटा आपके सिलेबस में नहीं है, लेकिन विज्ञान देखो तो बहुत ही विस्तृत है। ठीक है, चलिए अगले सवाल की तरफ चलेंगे। क्वेश्चन नंबर 30, आज का आखिरी सवाल। A temperature below absolute zero, absolute zero मतलब बेटा हो जाएगा minus two seventy three degree centigrade, जिसके नीचे मतलब कुछ पॉसिबल ही नहीं है। इनफैक्ट ये जो टेम्परेचर बताया जाता है, इस टेम्परेचर पे कोई आइडियलिटी यानी आदर्शता रही नहीं जाती, सामान्यतः ये पॉसिबल नहीं है। कहा गया है कि एक ऐसा तापमान below absolute zero for an ideal gas cannot be attained experiment. अच्छा, मैंने सारा जवाब ही बता दिया। कैनॉट बी अटेन्ड एक्सपेरिमेंटली, प्रयोगात्मक रूप से प्राप्त नहीं किया जा सकता। कैन बी अटेन्ड, इसे प्राप्त नहीं किया जा सकता। अच्छा, प्राप्त नहीं, यहां पे कांट भी था। इज इम्पॉसिबल, असंभव है या बिल्कुल मौजूद नहीं है, does not exist at all. क्या होना चाहिए इसका सही जवाब बताइए, ए बी सी या डी। तो बेटा एक्सपेरिमेंटली भी नहीं ला सकते और ना ही हम इसे हासिल कर सकते हैं, नहीं प्राप्त नहीं किया जा सकता। और बिल्कुल does not exist at all, बिल्कुल मौजूद नहीं है, बिल्कुल मौजूद नहीं है नहीं, वो स्केल तो है लेकिन वहां तक जाना संभव नहीं है। वो आप मान सकते हैं, हाइपोथेटिकल मान सकते हैं, मतलब कभी तो पारे का तापमान उतना गया होगा इसलिए आइडियल रखा गया है, लेकिन does not exist at all आप नहीं कह सकते। हां, इज इम्पॉसिबल, हम उसे प्रयोगात्मक तरीके से भी ला नहीं सकते, यह सच्चाई है। सही जवाब option number C is the right answer. Minus two seventy three जो डिग्री सेंटीग्रेड होती है उस पर आदर्शता भी नहीं रह जाती, दे डज नॉट एग्जिस्ट, लेकिन हां हम मान लेते हैं कि आदर्श बोल के, जैसे अगर मैं कहूं कि मैं अपने मां बाप का या समाज का एक आदर्श इंसान हूं, बेटा नहीं हो सकता। आदर्शता के लिए ना zero point zero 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 one percent भी पाप नहीं होना चाहिए, जो कि इंसानों के लिए संभव नहीं है, क्योंकि टू आर इज ह्यूमन, इंसान तो गलतियों का पुतला है। मुझे उम्मीद है आज के इन सारे सवालों में कुछ छोटी मोटी जानकारियां भी आपको सीखने को मिली। और बेटा इसके बाद तुरंत आप जानते हो कि बिहार अड्डा पे, बिहार अड्डा पे आ, क्या कहते हैं हमारे सर साइंस के आ, आपके पीछे एकदम तुरंत आने वाले हैं। तो जितने बच्चे अभी यहां से जा रहे हो ना वो, हाँ बिल्कुल इंसाफ अंसारी, क्लास अगर अच्छी लगती है तो एक बार वैष्णवी जी बिल्कुल थैंक यू। तो एक बार सर के क्लास में भी आप लोग जरूर जाइए, बिहार अड्डा 24/7 पे, वहां पे सर आपके लिए साइंस के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी कराने वाले हैं। तो एक दफा तो हो गया साइंस का यहाँ पे परिचय, अब एक दफा साइंस की परिचय ली जाए बिहार अड्डा 24/7 पे, ठीक है, अपने प्यारे विवेक सर के।
जी सर, जी सर, जी sir.
थैंक यू सर जी। और पढ़ना है बेटा, एकदम पढ़ना है कल 9 बजे, और, और पढ़ना है तो विवेक सर की क्लास स्टार्ट हो रही है बिहार अड्डा पे। Thank you so much sir, बच्चे बड़े खुश हैं।
Thank you sir, thank you.
Thank you, thank you, take care guys, धन्यवाद।